दोस्तों, आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपका भी एच डी एफ सी में अकाउंट है और के वाई सी के लिए कॉल या फिर मैसेज आ रहे हैं तो आखिर कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट रिक्वायर है वहां पे के वाई सी करने के लिए। तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास है, तो चलिए जान लेते हैं। दोस्तों, बात करें सबसे पहले के वाई सी का कि आखिर के वाई सी का मतलब क्या होता है। तो के वाई सी, के का मतलब होता है दोस्तों नो, वाई का मतलब होता है योर, सी का मतलब होता है कस्टमर, यानी नो योर कस्टमर, यानी अपने कस्टमर को जानना। और ये क्यों ज़रूरत होता है के वाई सी का? के वाई सी का ज़रूरत इसलिए होता है कि जैसे मान लीजिए आज आप एक खाता खुलवा रहे हैं किसी बैंक में और 10 साल बाद या फिर 5 साल बाद, जैसे आज जो एड्रेस पे आप रहते हैं, हो सकता है 3 साल 4 साल 5 साल बाद आप बदल देते हैं, दूसरे एड्रेस पे चले जाते हैं, तो आप क्या होता है कि आधार कार्ड में भी एड्रेस चेंज करते हैं या फिर कुछ नाम में स्पेलिंग चेंज कर देते हैं। तो इसलिए बैंक के वाई सी करवाता है, यानी नो योर कस्टमर, यानी अपने कस्टमर को जानता है कि अभी जो करंट सिचुएशन है, अ, मेरा कस्टमर कहाँ पे रह रहा है, क्या नाम है, मतलब पूरा डिटेल लेता है आपसे दोबारा, ताकि वो आपके आइडेंटिफिकेशन को जान सके और उसको अपडेट कर सके, यानी आप भी अपडेटेड रहे और बैंक भी अपडेट। जैसे मान लीजिए आपके ब्रांच में कुछ और एड्रेस है और उस एड्रेस पर अब आप रहते ही नहीं हैं, तो आपका कोई डॉक्यूमेंट उसी एड्रेस पे जाएगा, बट वहाँ पे तो आप रहते ही नहीं हैं, तो कितना बड़ा गैप हो जाएगा। इसीलिए के वाई सी किया जाता है, नहीं कस्टमर को जाना जाता है इसमें कौन-कौन सा डॉक्यूमेंट लगता है। तो यहाँ पे सिर्फ आधार कार्ड और पैन कार्ड की फ़ोटोकॉपी दे के आप इसको करवा सकते हैं। बहुत ही सिंपल है, बहुत ही सरल है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। फिर भी कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताइए। अभी के लिए इतना ही। Thank you for watching.